Good morning students, Sunrise Education Academy में आपका स्वागत है। आज हम इंग्लिश में पार्ट नाइन क्लोज करेंगे, ठीक है। ये इलेवेंथ और टेंथ दोनों के लिए कंपलसरी है, ठीक है। गैप फिलिंग के अंदर ये आएगा, टेंथ के भी गैप फिलिंग में आएगा और इलेवेंथ के भी गैप फिलिंग के अंदर ये आएगा क्लॉज वाला टॉपिक। तो ध्यान दो इधर, पार्ट एट में हमने कुछ उदाहरणों को समझा था, तो उन्हीं से आगे कंटिन्यू हम कुछ एग्जाम्पल को समझते हैं। जैसे हम सीख रहे हैं सेंटेंस को जॉइंट करना, क्योंकि एग्जाम में टेंथ क्लास के कोर्स में सेंटेंस को जॉइंट करना आएगा, या फिर फिल इन द ब्लैंक्स, खाली जगह में हमें सूटेबल जो है कंजक्शन भरना होगा, ठीक है। तो जैसे देखो, Neha believe it he is innocent. Neha इसमें विश्वास करती है, अब इट में विश्वास करती है कि वह जो है भोला है। इनोसेंट का मतलब है जो थोड़ा सा क्या हो, उदार हो, भोला हो, ठीक है। तो इन दोनों सेंटेंस को हमें जॉइंट करना है। तो नेहा बिलीव करती है, किसमें बिलीव करती है कि वो भोला है, ठीक है। तो इट जो है यहाँ पे ये हट जाएगा, इट की जगह क्या लग जाएगा, दैट, क्योंकि वो दैट से कनेक्ट करने के लिए कह रहा है। तो नेहा बिलीव, नेहा बिलीव करती है दैट ही इज इनोसेंट, ठीक है। तो आपको ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करना है। जहाँ पे सेंटेंस जुड़ता है तो वो सब्जेक्ट की जगह जुड़ता है तो सब्जेक्ट हट जाएगा, ऑब्जेक्ट की जगह जुड़ेगा तो ऑब्जेक्ट हट जाएगा। यहाँ अब ये दैट जो है ऑब्जेक्टिव केस में जुड़ रहा है, इसलिए इट हट जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये बिलीव के ऑब्जेक्ट का कार्य करेगा। नेहा बिलीव, नेहा विश्वास करती है, क्या विश्वास करती है, तो पूरा ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ये इतना पूरा ऑब्जेक्ट है यहाँ से लगाकर यहाँ तक, that he is honest, that he is honest, ये पूरा ऑब्जेक्ट हो गया। आगे देखो, Ram said it she can speak three language. Ram ने कहा वो तीन लैंग्वेज बोल सकती है। अब सैड का ऑब्जेक्ट कौन है, इट. अगर हम इट को हटाएंगे और उसे दैट से कनेक्ट करेंगे तो आगे ये पूरा सैड का क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो Ram said that, Ram said that, ठीक है, इट हट गया, दैट आ गया। अब आगे उसको जोड़ दो, she could speak three languages, ठीक है। कैन पास्ट टेंस में कुड में बदल जाता है, ठीक है, इसलिए कैन को मैंने कुड में कर दिया है। She said that she could speak three languages, ठीक है। आगे देखो छठा, राम वाज हैप्पी, राम खुश था, his brother could solve his questions, उसका भाई उसके प्रश्नों को हल कर सकता था, ठीक है। अब इसमें दैट को जोड़ना है, परंतु इसमें देखो, इसमें आगे वाले सेंटेंस में भी सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट आ गया, पीछे वाले सेंटेंस में भी देखो, his brother could solve his question, उसका भाई उसके प्रश्न को हल कर सकता था। दोनों सेंटेंस जो है अपने आप में लगभग पूरे हैं, तो जब पूरे हो, दोनों को ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं हो, तो दैट को बीच में ऐसे ही कनेक्ट कर देना है। राम वाज हैप्पी, राम खुश था, that his brother could solve his question, कि उसका भाई उसके प्रश्नों को हल कर सकता था। यानी केवल हमें की के लिए, हिंदी में जो की आता है उसके लिए दैट को जोड़ना है, तो फिर कोई चेंज नहीं होगा। राम वाज हैप्पी, राम खुश था, ठीक है, that his brother could solve his questions. आगे देखो, I was sad, I was sad, I was not brave that time, मैं उस समय बहादुर नहीं था। तो इसका हो जाएगा I was sad that I was not brave that time, मैं दुखी था कि मैं उस समय बहादुरी का प्रदर्शन नहीं कर पाया। तो देखो इस तरफ भी अब जो है पूरा सेंटेंस है, I was sad पूरा सेंटेंस है, मैं दुखी था, अब इसको भी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और आगे वाले देखो, I was not brave that time, मैं उस समय जो है बहादुर नहीं था। तो अब इन दोनों को सिंपली हम दैट से जोड़ सकते हैं, सिंपली, ठीक है। तो सिंपली जोड़ते समय दैट का जो हिंदी में जो अर्थ निकलेगा वो निकलेगा कि मैं खुश था कि मैं उस समय बहादुर नहीं था। आगे देखो, Neha sold a pen, it was black. Neha ने एक पेन खरीदा, वो ब्लैक था। तो नेहा ने पेन खरीदा जो ब्लैक था, ठीक है, तो इट हट जाएगा क्योंकि विच को हमें दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए विच का प्रयोग करना है। तो विच का प्रयोग करने के लिए डबल डबल सब्जेक्ट कभी नहीं आ सकता। तो पीछे वाले सेंटेंस में एक सब्जेक्ट आया हुआ है, तो नॉमिनेटिव केस में हमें विच का इस्तेमाल करना है, तो यहाँ पे इट हट जाएगा। Neha sold a pen which was black, क्योंकि इट भी नॉमिनेटिव केस में और विच भी नॉमिनेटिव केस में, तो दोनों नॉमिनेटिव केस में होने के कारण यहाँ पे इट की जगह क्या आ जाएगा, विच आ जाएगा। Ram open that door, Ram was a brave boy. Ram ने वो दरवाज़ा खोला, राम एक बहादुर लड़का था। अब यहाँ ध्यान दो, राम ने दरवाज़ा खोला और राम ही बहादुर है, ठीक है, तो दोनों सेंटेंस में सब्जेक्ट सेम है, राम ही है, तो हमें हु से इसको कनेक्ट करना है। तो दो बार राम लिखने की जरूरत नहीं, एक बार राम लिख दिया, अगले वाले सेंटेंस में राम को हटा दो, Ram who was a brave boy, अब पीछे वाले सेंटेंस को ले लो, ओपन that door. इस तरह के भी सेंटेंस आएंगे एग्जाम में जब दोनों तरफ सब्जेक्ट क्या हो, सेम होगा, तो ऐसे कंडीशन में आपको पीछे वाले सेंटेंस को आगे ले लेना है। Ram who was a brave open that door. इसमें आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। पीछे वाले सब्जेक्ट को आगे ले लेना है। तो पीछे वाले पूरे सेंटेंस को आगे लिया हमने, तो who was a brave boy, जो बहादुर लड़का था। अब ये देखो ये भी कंप्लीट हो गया। और राम ओपन that door, ये भी complete, Ram open that door, Ram open that door, केवल बीच में इसको लेकर आए, ठीक है। तो पीछे वाले सेंटेंस को आगे लेना है और राम उसमें से हटा देना है। Geeta clean that shirt, her hair were very long. Geeta ने उस शर्ट को साफ किया, ठीक है, उसके बाल जो थे थोड़े लंबे थे, तो शर्ट साफ किया उस समय उसके बाल लंबे थे। तो अब देखो गीता और हर हेयर, ये मतलब दोनों तरफ सब्जेक्ट लगभग सिमिल, सिमिलर है। इस तरफ भी गीता है, उस तरफ हर हेयर उसके बाल, यानी गीता से रिलेटेड है। तो हम इस तरफ लिख देंगे गीता, ठीक है, गीता लिख दिया। अब उस दूसरे वाले वाक्य से शुरू कर देंगे, हर की जगह हम क्या लगा देंगे, हुज लगा देंगे। Whose hair were very long clean that shirt. Geeta जिसके बाद वो बाल बहुत लंबे थे, वो शर्ट साफ किया, ठीक है। तो इसमें हमने हर को हटाकर क्या लगा दिया, हुज लगा दिया। तो whose hair were very long ये आगे लगा शिफ्ट कर दिया, और क्लीन that shirt ये पीछे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये ध्यान रखना है कि अगर हु से जोड़ना है तो सब्जेक्ट हटा देना है विच से, और हु से जोड़ना है तो पॉजेसिव केस हट जाएगा। यहाँ पे हर पॉजेसिव केस था वो हट गया, ठीक है। यहाँ पे भी देखो हु से लगाया तो राम हट गया। तो जो जब नॉमिनेटिव केस में कोई जुड़ता है तो सब्जेक्ट हटता है, ऑब्जेक्टिव केस में कोई जुड़ता है तो ऑब्जेक्ट हटता है, और पॉजेसिव केस में कोई जुड़ता है कंजक्शन तो क्या हट जाता है, पॉजेसिव केस हट जाता है, ठीक है। अब कई बार परीक्षा के अंदर फिल इन द ब्लैंक्स भी आ सकते हैं, जैसे Geeta break a wall, Geeta ने, गीता एक दीवार तोड़ती है एंड इज स्ट्रॉन्ग, और वो दीवार क्या है, मजबूत है। तो अब देखो इसमें से विच और हु में से क्या आएगा इन दोनों में से। अब गीता दीवार तोड़ती है और दीवार मजबूत है, तो दीवार कोई गीता तो है नहीं, दीवार निर्जीव चीज़ है, और निर्जीव चीज़ों के लिए मैंने बताया आपको निर्जीव चीज़ है या एनिमल्स है उनके लिए विच का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है, विच। तो आपको हु नहीं भरना है। हु कब भरते हैं हम, जब जिस पे काम किया जा रहा है, ठीक है, वो कोई पर्सन होता। अगर पर्सन होता तो हम यहाँ पे हु भरते, विच नहीं भरते। लेकिन जो दीवार के बारे में बताया जा रहा है और दीवार मजबूत है तो दीवार एक नॉन लिविंग थिंग है, इसलिए यहाँ पे विच आया। Neha meet a man, Neha एक आदमी से मिली। You slapped yesterday, तुमने उसे थप्पड़ मारा।
तो नेहा एक आदमी से मिली और तुमने उसको थप्पड़ मारा, ठीक है। तो अब हु और हुम में से क्या भरना है ये देखना है। तो नेहा आदमी से मिली जिसको तुमने थप्पड़ मारा है, तो ऑब्जेक्टिव केस में हु का इस्तेमाल नहीं होगा, किसका इस्तेमाल होगा? हुम का। ये आप ध्यान रख लेना, ऑब्जेक्टिव केस में हु नहीं लगता है, हुम लगता है, क्योंकि नेहा उससे मिली जिसको तुमने थप्पड़ मारा था, यानी नेहा जिस आदमी से मिली तुमने उसको थप्पड़ मारा था, तो दूसरे वाले सेंटेंस का ऑब्जेक्ट कौन है? हुम है। कौन है? हुम है। ये तो पूरा हो गया, नेहा आदमी से मिली, ये तो सेंटेंस पूरा हो गया। अब तुमने उसको कल थप्पड़ मारा, तो तुम दूसरे वाले सेंटेंस के लिए ऑब्जेक्ट कौन हो गया? उसको, तो हुम आएगा यहाँ पे। अगर यहाँ हु आता ना तो ये यू नहीं आता, क्योंकि हु खुद नॉमिनेटिव केस में काम करता है, और नॉमिनेटिव केस में जब काम करता है तो सब्जेक्ट हट जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हुम आएगा। अगला देखो, Ram plays football, Ram football खेलता है, राम फुटबॉल खेलता है और उस फुटबॉल का कलर ब्लैक है, और फुटबॉल कैसी है? नॉन लिविंग थिंग है, ठीक है। तो यहाँ से तो हमें पता चल गया नॉन लिविंग थिंग है, परंतु हुज और विच में से क्या आएगा? तो डेफिनेटली है उसका कलर, यानी फुटबॉल की विशेषता बताई जा रही है। और मैंने बताया था पॉजिटिव केस हमेशा विशेषता बताता है, और विच यहाँ पॉजिटिव केस में नहीं है, विच नॉमिनेटिव केस में है, तो किसका प्रयोग होगा? हुज का प्रयोग होगा। Ram plays football whose, whose colour was black, जिसका कलर कैसा था? ब्लैक था। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखना कि पॉजिटिव केस आए तो हम जो है नॉमिनेटिव केस को नहीं भर सकते, और नॉमिनेटिव केस आए तो उस समय ऑब्जेक्टिव और पॉजिटिव केस को नहीं भर सकते। जिनको तीनों केस समझ में आ गए ना उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, और जिनको केस समझ में नहीं है उनको फिर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। आपको तीनों कारक समझ में आना चाहिए नॉमिनेटिव केस क्या होता है, ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, पॉजिटिव केस क्या होता है। नॉमिनेटिव केस सब्जेक्ट की तरह कार्य करता है, ऑब्जेक्टिव केस ऑब्जेक्ट की तरह कार्य करता है, और पॉजिटिव केस उस सेंटेंस में संबंध बताने का कार्य करता है आगे वाले सेंटेंस से, ठीक है। और जो सब्जेक्ट होता है उसकी विशेषता बताने का कार्य करता है, ठीक है। आगे देखते हैं। अब टेंथ क्लास में तो जो क्लॉज आएंगे उसको दो ही तरीके हैं, या तो फिल इन the blanks भरवाई जाएगी, खाली जगह भरवाई जाएगी, या आपसे ये कह दिया जाएगा कि आप जो है सेंटेंस को ज्वाइंट करो। सेंटेंस को क्या करना है? ज्वाइंट करना है। थोड़ा सा यहाँ शोर हो रहा है भाई पास में, ठीक है। अब ध्यान दो, जैसे इलेवेंथ क्लास में सेंटेंस आएगा कि आपको सेंटेंस को पहचानना है कि उसमें प्रिंसिपल क्लॉज क्या है, कोऑर्डिनेट क्लॉज क्या है और सबऑर्डिनेट क्लॉज क्या है, ठीक है। तो जैसे पहला सेंटेंस दे रखा है कि Ram has stolen my watch, Ram ने मेरी घड़ी चुरा ली। तो राम ने मेरी घड़ी चुरा ली, इसमें आपको पहचानना है कि प्रिंसिपल क्लॉज क्या है, सबऑर्डिनेट क्लॉज क्या है, कोऑर्डिनेट क्लॉज क्या है। तो इलेवेंथ क्लास में जो ये कोर्स है इसके अंदर आपको सेंटेंस के टाइप को पहचानना है, ठीक है। तो Ram has stolen my watch, ये तो एकदम सिंपल सेंटेंस है। तो जाहिर सी बात है सिंपल सेंटेंस हमेशा किस में रहता है? प्रिंसिपल क्लॉज में रहता है। किस में रहता है? प्रिंसिपल क्लॉज में, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल क्लॉज है। अब देखो, it has rained before I reached home, मेरे घर जाने से पहले बारिश हो गई। तो इसमें प्रिंसिपल क्लॉज कहाँ तक हो गया? It had rained. जो सिंपल सेंटेंस होता है, जो एकदम इंडिपेंडेंट होता है, स्वतंत्र होता है, वो हमेशा प्रिंसिपल होता है। तो it had rained ये प्रिंसिपल क्लॉज है। बिफोर I reached home, मेरे घर पहुंचने से पहले, ये वाला वाक्य it had rained पे डिपेंड कर रहा है। तो जब दूसरा वाला वाक्य पहले वाले वाक्य पे डिपेंड करे तो उसे सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं, बिफोर I reached home. आगे देखो, ही इज ऑनेस्ट, पहला वाला वाक्य एकदम फ्री है, वो ईमानदार है, लेकिन अगला वाला वाक्य पहले वाले पे डिपेंड है, बट ही इज क्लेवर, लेकिन वो चालाक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या हो गया? बट ही इज क्लेवर हो गया कोऑर्डिनेट क्लॉज। क्या हो गया? Coordinate clause. नहीं समझ में आया तो एक बार वापस से देख लो। देखो, जब कभी भी कंजक्शन से वाक्य शुरू होता है तो वो मान के चलना कि या तो वो सबऑर्डिनेट क्लॉज होगा या कोऑर्डिनेट क्लॉज होगा। या बिफोर जो है, पहले देख लो कौन सा कंजक्शन है। बिफोर जो है वो सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन हो, ये मैं पढ़ा चुका हूँ आपको, पहले ही ध्यान देना, दो तीन वीडियो देखना, उसमें समझ में आ जाएगा। बिफोर I reached home, मेरे घर पहुँचने से पहले, तो मेरे घर पहुँचने से पहले, तो ये वाला वाक्य पहले वाले वाक्य पे डिपेंड कर रहा है, उस पर निर्भर कर रहा है, इससे आश्रित है। क्योंकि अगर आप किसी के सामने बोलोगे मेरे घर पहुंचने से पहले, तो वो समझ नहीं पाएगा कि ये क्या कह रहा है। उस पहला वाला वाक्य भी आपको बोलना पड़ेगा।
तो बिफोर चूँकि सबॉर्डिनेटिंग कंजक्शन है तो ये बिफोर से लगाकर I reached home यहाँ तक ये सबॉर्डिनेट क्लॉज है, ठीक है। और but he is clever, but यहाँ कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है तो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से आगे जितना भी वाक्य बनता है वो कोऑर्डिनेट क्लॉज होता है। और खाली सिंपल सेंटेंस हो जिसमें कोई कंजक्शन नहीं हो वो सिंपल सेंटेंस होता है। वापस से समझ में आ गया? नहीं समझ में आया एक बार और देख लो। जब सेंटेंस में कोई कंजक्शन नहीं हो तो वो प्रिंसिपल क्लॉज होता है। तो Ram has stolen my watch, इस सेंटेंस पहले वाले वाक्य में कोई कंजक्शन नहीं है, तो कोई कंजक्शन नहीं होने के कारण ये पहला वाला वाक्य प्रिंसिपल क्लॉज में, जबकि दूसरे और तीसरे में दो दो वाक्य, इनमें पहला वाक्य it has rained he is honest, ये स्वतंत्र है इसलिए प्रिंसिपल क्लॉज है। क्या है? प्रिंसिपल क्लॉज। बाकी के दो इनके जॉइंट जो सेंटेंस है वो कंजक्शन से शुरू हो रहे हैं, जैसे बिफोर I reached home, तो बिफोर कंजक्शन है, कौन सा? सबॉर्डिनेटिंग कंजक्शन, तो बिफोर से लगाकर रीच्ड होम तो सबॉर्डिनेट क्लॉज हो गया। अगले वाले वाक्य तीसरे में बट ही इज क्लेवर, तो बट से बट जो है कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है, तो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से आगे वाला जो सेंटेंस है वो क्या हो गया? कोऑर्डिनेट क्लॉज हो गया। तो आपके कोर्स में केवल यही आएगा, सेंटेंस को पहचानना इलेवेंथ क्लास वालों के, कि ये प्रिंसिपल क्लॉज क्या है, सबॉर्डिनेट क्लॉज क्या है, कोऑर्डिनेट क्लॉज क्या है, ठीक है। और आपसे ज़्यादा पूछ सकता है तो ये पूछ सकता है कि सेंटेंस का टाइप क्या है। तो पहला वाला सेंटेंस एकदम सिंपल है, क्योंकि इसमें ना तो सबॉर्डिनेट क्लॉज है और ना ही कोऑर्डिनेट क्लॉज है। जब सेंटेंस में कोई भी कंजक्शन नहीं हो तो मान के चलना वो प्रिंसिपल क्लॉज में है और वो सिंपल सेंटेंस है। कैसा सेंटेंस है? सिंपल सेंटेंस है। तो इसमें कोई कंजक्शन नहीं है पहले में, तो इसलिए सिंपल सेंटेंस है। दूसरे वाले वाक्य में क्या कंजक्शन है? बिफोर, और बिफोर सबॉर्डिनेटिंग कंजक्शन है, इसलिए ये सबॉर्डिनेट क्लॉज बनाता है। और जिस सेंटेंस में सबॉर्डिनेट क्लॉज होता है उसे इंग्लिश में कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉम्प्लेक्स। मैंने यहाँ लिख दिया है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, ठीक है। और जिस सेंटेंस में कोऑर्डिनेट क्लॉज होता है, जैसे बट ही इज क्लेवर, यहाँ कोऑर्डिनेट क्लॉज है, क्या है? कोऑर्डिनेट क्लॉज। तो जिस सेंटेंस में कोऑर्डिनेट क्लॉज होता है उस सेंटेंस को इंग्लिश में कंपाउंड सेंटेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? Compound sentence. एक मिनट मैं अलमारी खोलता हूँ थोड़ी। अब ध्यान दो, देखिए तो आपको समझ में आ गया होगा। इलेवेंथ क्लास वालों के लिए टॉपिक में है कि आपको सेंटेंस में प्रिंसिपल क्लॉज, सबऑर्डिनेट क्लॉज और कोऑर्डिनेट क्लॉज को पहचानना है, और ये भी पहचानना है कि सिंपल है कि कॉम्प्लेक्स है कि कंपाउंड है। सिंपल है तो उसमें कोई कंजक्शन नहीं होगा, कॉम्प्लेक्स है तो उसमें सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होगा, और कंपाउंड है तो उसमें कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होगा। ये आप थोड़ा याद कर लेना। और इसी के साथ आपके क्लॉज टॉपिक होता है ख़त्म। आगे देखिए, पैसिव वॉइस, नया टॉपिक है पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस भी इलेवेंथ और टेंथ दोनों के लिए कोर्स में है, ठीक है। तो पैसिव वॉइस को भी अच्छे से आपको समझना है, ठीक है। तो पैसिव वॉइस क्या होता है ध्यान दीजिए। When receiver works as a subject in a sentence, जब सेंटेंस में रिसीवर सब्जेक्ट की तरह कार्य करे या फिर subject of a sentence undergoes the action of a verb, या सेंटेंस का सब्जेक्ट किसी वर्ब के काम के नीचे चला जाए तो उसे क्या कहते हैं? पैसिव वॉइस कहते हैं। नहीं समझ में आया तो सामान्य भाषा में समझे इसे। देखो इंग्लिश में एक सेंटेंस होता है, उसमें दो तरह के होते हैं, तत्व होते हैं। पहला होता है डूअर, दूसरा होता है रिसीवर। जैसे राम ईट्स एन एप्पल, तो राम क्या है या डूअर है, एप्पल क्या है, रिसीव कर रहा है इससे, तो ये एक्टिव वॉइस में है। किसमें है? एक्टिव वॉइस में। राम ईट्स एन एप्पल। तो इसमें देखो सब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट है। जब क्या हो ऑब्जेक्ट जो रिसीवर होता है वो आगे आ जाए तो ऐसी कंडीशन में उस सेंटेंस को पैसिव वॉइस कहते हैं, क्योंकि वो फिर सब्जेक्ट की तरह कार्य करना शुरू कर देता है। ये आप इसको हिंदी में ऐसे समझ सकते हो, वे वाक्य जो ऑब्जेक्ट से शुरू होते हैं, कर्म से शुरू होते हैं। किससे शुरू होते हैं? कर्म, ऑब्जेक्ट से शुरू होते हैं, और सब्जेक्ट उनका सबसे पीछे आ जाता है। सब्जेक्ट सबसे पीछे आ जाता है, उनको पैसिव वॉइस कहते हैं। जैसे देखो एन एप्पल आगे आ गया, राम सबसे पीछे चला गया, समझ में आ गया। इनको क्रम प्रधान वाक्य भी बोलते हैं। और जो एक्टिव वॉइस में जो सेंटेंस होते हैं उन्हें कर्ता प्रधान बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कर्ता प्रधान, क्योंकि उनमें सब्जेक्ट पहले आता है। सब्जेक्ट को आप डूअर बोल सकते हो, एप्पल को आप रिसीवर बोल सकते हो। तो अगर ऑब्जेक्ट या रिसीवर सबसे पहले आ जाए और सब्जेक्ट और डूअर सबसे लास्ट में आ जाए तो उसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पैसिव वॉइस बोलते हैं। अगर सब्जेक्ट और डूअर आगे हो और रिसीवर और ऑब्जेक्ट पीछे हो तो उसे एक्टिव वॉइस बोलते हैं। समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस जो है वो टेंस की तरह ही है। जिसको टेंस समझ में आ गया उसको पैसिव वॉइस भी समझ में आ गया। एक्चुअल में पैसिव वॉइस एक्टिव वॉइस की जो है अपोजिट फॉर्म है। जिस तरीके से हर टेंस का अपना एक फॉर्मूला होता है और टोटल बारह टेंस होते हैं, तीन टेंस के चार चार भाग है तो बारह टेंस होते हैं, और उन बारह ही टेंस में अलग-अलग जो है उनके फॉर्मूले हैं और वो सब एक्टिव वॉइस में। किस में है? एक्टिव वॉइस में। तो मान के चलिए सब एक्टिव वॉइस में, उनका पैसिव वॉइस भी बन सकता है। तो जितने टेंस है उतना ही पैसिव वॉइस बनेगा, यानी आठ टेंस है तो आठों टेंस का पैसिव वॉइस बनेगा, दस टेंस है तो दस का बनेगा, बारह है तो बारह का बनेगा। यानी अपने टोटल भाग कितने?
तीन टेंस के बारह भाग है तो बारह ही भाग का पैसिव वॉइस बनेगा, क्योंकि उन सब में सेंटेंस एक्टिव वॉइस में, किसमें है? एक्टिव वॉइस में। हम उन सेंटेंस को पैसिव वॉइस में बदल सकते हैं, सेंटेंस को उल्टा बोल सकते हैं, ऐसे बोल सकते हैं सामान्य भाषा में कि सेंटेंस को उल्टा बोल सकते हैं। तो ये एक तरह से पैसिव वॉइस वापस टेंस ही है। हम जो ये पैसिव वॉइस कर रहे हैं वो क्या है? टेंस ही है, परंतु उसकी रिवर्स फॉर्म, उल्टी फॉर्म है, ठीक है। टेंस में हमने सीखा था एक्टिव वॉइस में सेंटेंस को बनाना, सीधा बनाना। अब पैसिव वॉइस में हम जो है उल्टा बनाना सीखेंगे। तो उल्टा बनाना सीखेंगे तो वापस हमें टेंस को देखना पड़ेगा कि प्रेजेंट सिंपल टेंस में सेंटेंस जो है पैसिव वॉइस में कैसे बनेगा। तो उसका फॉर्मूला देखो, प्रेजेंट सिंपल टेंस का अगर आपको पैसिव वॉइस बनाना है, हर टेंस का अपना अलग अलग पैसिव वॉइस बनेगा। कुछ लोग कहते हैं कि आठ टेंस का ही पैसिव वॉइस बनता है, नहीं, बिल्कुल गलत है ये। जितने टेंस है उतना पैसिव वॉइस बनेगा, क्योंकि हर टेंस का अपना एक्टिव वॉइस है, तो जाहिर सी बात है एक्टिव का तो पैसिव बन सकता है, ठीक है। बारह ही टेंस का पैसिव वॉइस बनता है। हाँ, हम बोलचाल की भाषा में केवल आठ का ही बनाते हैं, लेकिन चूंकि टेंस बारह है तो आप बारह का ही बना सकते हो, ठीक है। Ram eats an apple, Ram apple खाता है। तो देखो इसमें subject, is R M, verb की थर्ड फॉर्म, बाय और हाँ यहाँ पे थोड़ी मिस्टेक होगी। देखो पैसिव वॉइस के फॉर्मूले में ऑब्जेक्ट पहले आ जाएगा, क्या आ जाएगा? ऑब्जेक्ट पहले आ जाएगा, फिर is R M आएगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर बाय प्लस सब्जेक्ट। तो प्रेजेंट सिंपल टेंस के पैसिव वॉइस का फॉर्मूला हो जाएगा object, is R M, verb की थर्ड फॉर्म, बाय और सब्जेक्ट, ठीक है। जैसे Ram eats an apple, Ram एक एप्पल खाता है, तो ऑब्जेक्ट क्या हो गया इसका? An apple, an apple object हो गया, तो ये पहले आ जाएगा क्योंकि ऑब्जेक्ट पहले आ जाता है। फिर is R M में से क्या आ जाएगा? इज, क्योंकि एप्पल एक वचन है। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, ईट की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? ईटन। फिर फॉर्मूले को फॉलो करो, बाय, फिर सब्जेक्ट क्या है? राम, राम पीछे चला गया। तो प्रेजेंट सिंपल टेंस के पैसिव वॉइस बनाने का फॉर्मूला है object, is R M, verb की थर्ड फॉर्म, बाय और सब्जेक्ट। ये आप याद कर लेना, तो आप कोई भी बना सकते हो। अब क्या होता है कि सेंटेंस जरूरी नहीं है प्रेजेंट सिंपल टेंस में केवल एफर्मेटिव में हो। प्रेजेंट सिंपल टेंस का अगर सेंटेंस इंट्रोगेटिव में हो गया और वह एक्टिव वॉइस में आ गया और आपसे कह दिया इसका पैसिव वॉइस बनाओ, एवी का मतलब एक्टिव वॉइस होता है, ठीक है। जो टेंस के जितने भी सेंटेंस वो सब एक्टिव वॉइस में होते हैं, हम उनकी पैसिव अलग से बनाते हैं फॉर्मूले को वापस डिराइव करके, ठीक है। तो देखो, डज मुकेश वॉश क्लोथ्स, क्या मुकेश कपड़े धोता है? तो ये अब इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस का पैसिव वॉइस बनाने के लिए हमें पैसिव वॉइस को भी इंट्रोगेटिव करना पड़ेगा। तो फॉर्मूला अपने पास क्या है? Object is R M, verb की third form, by plus subject. तो चूंकि इसमें हेल्पिंग वर्ब बाहर आ गई डज, तो आप फॉर्मूले की भी हेल्पिंग वर्ब को बाहर कर दीजिए, ठीक है। Is R M में से एक चीज़ बाहर आ जाएगी। अब वो डिपेंड करती है आपके ऑब्जेक्ट के ऊपर। ऑब्जेक्ट क्या है? क्लोथ्स है। क्लोथ्स या प्लूरल है तो प्लूरल होने के कारण हम आर को बाहर निकाल देंगे, आर। समझ में आ गया? क्योंकि इंट्रोगेटिव में हेल्पिंग वर्ब पहले आती है तो क्लोथ्स प्लूरल है, क्लोथ्स प्लूरल होने के कारण हम आर को बाहर निकाल देंगे, फिर ऑब्जेक्ट को लिखेंगे। ऑब्जेक्ट पीछे आ गया और हेल्पिंग वर्ब आगे चली गई, ठीक है। तो आर क्लोथ्स वर्ब की थर्ड फॉर्म, वॉश की third form washed by Mukesh. Formula नहीं बदलेगा, फॉर्मूला वो का वो रहेगा। केवल आपको ये ध्यान रखना है कि अगर इंट्रोगेटिव में है तो हेल्पिंग वर्ब को बाहर ले लेना है और नेगेटिव में है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा देना है। ये दो बातें याद रखना बस। अब चूंकि ये इंट्रोगेटिव थी इसलिए हेल्पिंग वर्ब को हमने बाहर ले लिया, ठीक है। क्लोथ से पहले हेल्पिंग वर्ब को लिख दिया। अगर यहाँ पे ये इंट्रोगेटिव नहीं होता तो मैं ऐसे लिखता, क्लोथ्स, क्लोथ्स को पहले लिखता और आर को बाद में लिखता, ऐसे लिखता क्लोथ्स, ठीक है, आर वॉश्ड बाय मुकेश। समझ में आया? ऑब्जेक्ट पहले आ जाता, is R M बाद में आता, लेकिन यहाँ पे चूंकि ये इंट्रोगेटिव है तो हेल्पिंग वर्ब को हमें बाहर निकालनी पड़ी। क्लोथ्स बहुवचन है तो उसकी हमें हेल्पिंग वर्ब are को बाहर लेना पड़ा। अगला देखो, Ram does not clean it, Ram कपड़े नहीं धोता है। अब ये नेगेटिव है तो पैसिव का फॉर्मूला भी नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव करने के लिए हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या लगा दो, नॉट लगा दो, ठीक है। तो Ram does not clean it, तो ये हो जाएगा it is not clean by Ram. कैसे हुआ? ऑब्जेक्ट कौन है? It, it को बाहर निकाल दिया। हेल्पिंग वर्ब it के बाद क्या आएगी? इज आएगी। भाई is singular के लिए, आर प्लूरल के लिए, एम केवल आई के साथ आती है, तो it is हो गया। अब चूंकि ये नेगेटिव है तो नेगेटिव है एक्टिव वॉइस में, तो पैसिव वॉइस में भी नेगेटिव करना पड़ेगा। तो हमने हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा दिया, क्लीन की थर्ड फॉर्म क्लीन कर दी बाय राम। एक चीज़ आप और याद कर लेना कि पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की क्या आती है, थर्ड फॉर्म आती है, भले कोई भी टेंस हो, ठीक है, ये आपको याद करना पड़ेगा। आगे देखो, देखें अगर डबल इंट्रोगेटिव एक्टिव वॉइस में आ जाता है, जैसे why do you blame him, तुम इसे दोष क्यों देते हो, why do you blame him, ठीक है, ये भी इंट्रोगेट डबल इंट्रोगेटिव है क्योंकि डब्ल्यू एच वर्ड आ गया, तो आपको घबराना नहीं है। पैसिव वॉइस का फॉर्मूला वही रहेगा, फॉर्मूला कभी नहीं बदलेगा। जिस टेंस का एक फॉर्मूला लिख दिया मतलब वो फॉर्मूला हर सेंटेंस के लिए काम आएगा, एफर्मेटिव के लिए भी काम आएगा, इंट्रोगेटिव और डबल इंट्रोगेटिव के लिए भी। तो देखो वाई की जगह वाई लिख दो, ठीक है। अब चूँकि डबल इंट्रोगेटिव में भी आपको पता है कि डब्ल्यू एच वर्ड के बाद हेल्पिंग वर्ब आती है, तो आपको इज आर एम में से हेल्पिंग वर्ब कौन ले, सी ले लेनी है ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो हिम यहाँ ऑब्जेक्ट है, हिम का नॉमिनेटिव केस क्या होता है, ही होता है। क्या होता है, ही। ये देख लो, नॉमिनेटिव केस ही जो होता है वो ऑब्जेक्ट में हिम में रहता है, सी जो है वो हर में रहता है, यू यू में ही रहता है, दे देम में बदल जाता है, वी अस में, आई मी में। तो ऑब्जेक्ट में हो तो, तो हिम में रहेगा, वापस नॉमिनेटिव केस में आएगा तो ही में बदल जाएगा। हर ऑब्जेक्टिव केस में हो तो हर में रहेगा, लेकिन नॉमिनेटिव में आएगा तो वापस सी में बदल जाएगा। जैसे डैम ऑब्जेक्टिव केस में है तो नॉमिनेटिव केस में आने पर दे में बदल जाएगा, अस ऑब्जेक्टिव केस में है, नॉमिनेटिव केस में आने पर वी में, मी, आई में। ये आप दोनों तरफ याद करना पड़ेगा कि ऑब्जेक्ट में रहे तो ऐसे है, नॉमिनेटिव केस में रहे तो ऐसे। तो हिम चूंकि यहाँ आगे आएगा इसलिए नॉमिनेटिव केस में रहेगा तो ही में बदलेगा, ठीक है। तो why is, helping verb is आएगी, क्यों? क्योंकि ये हिम आगे आने पर ही में बदल जाएगा, क्योंकि यहाँ हमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट चाहिए, और ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, हिम है, और हिम को आगे लाएंगे तो वो किसमें बदल जाएगा, ही में। तो ही के लिए हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, इज आएगी। तो डब्ल्यू एच वर्ड के तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब आती है, ये तो आपको बताया हुआ है। जैसे इसमें भी देखो do helping verb आई है, ठीक है, तो यहाँ पे भी हेल्पिंग वर्ब आएगी, वाई is, is आ गई। अब ऑब्जेक्ट यहाँ से पीछे खिसक जाएगा, तो is object कौन है, ही है, तो ही आ गया यहाँ पे। ब्लेम्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म, ब्लेम की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, ब्लेम्ड बाय, और ये यू इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है, तो पीछे ये ऑब्जेक्टिव केस में चला जाएगा यू में, तो यू यू में ही रहता है, ये ध्यान रखना। You nominative case में भी यू ही में रहता है और सब्जेक्टिव केस में भी यू ही रहता है, सॉरी ऑब्जेक्टिव केस में भी यू ही रहता है, दोनों केस में सेम यू यू में ही रहता है, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, ठीक है। थोड़ा सा और देख लेते हैं, एक सेंटेंस और देख लीजिए कि अगर हमें प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का पैसिव वॉइस बनाना है तो उस कंडीशन में आपके फॉर्मूला रहेगा object is R M plus be being plus verb की third form plus by plus subject. यानी प्रेजेंट कंटिन्यूअस के पैसिव वॉइस के फॉर्मूले में बीइंग आ जाएगा, नई टर्म बीइंग ऐड हो जाएगी, ये आप थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। जैसे एक प्रेजेंट सिंपल टेंस का एक्टिव वॉइस का सेंटेंस लेते हैं, Ram is eating an apple, Ram एक एप्पल खा रहा है, ठीक है। तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस हो गया। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के सेंटेंस का पैसिव वॉइस बनाते समय हमें बीइंग का इस्तेमाल करना। आप कहोगे सर is R M तो उसमें भी था, तो is R M उसमें होगा, लेकिन इसमें नई चीज़ बीइंग होगी कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का अगर सेंटेंस आ गया, वो प्रेजेंट सिंपल के थे, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस के है, तो इसमें एक्टिव वॉइस में भी is R M आएगा, ठीक है। तो उसका पैसिव वॉइस बनाते समय हमें ये ध्यान रखना है, फॉर्मूले को फॉलो करना है। तो ऑब्जेक्ट पहले आ जाएगा, तो आ जाएगा एन एप्पल, ठीक है। Is R M में से क्या आ जाएगा, is being eat, ईट की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, ईटन बाय राम, ठीक है। तो ये हो गया। अब अगर एक्टिव वॉइस इसमें इंट्रोगेटिव में हो, जैसे is Mukesh writing a letter, क्या मुकेश एक पत्र लिख रहा है, ठीक है। इंट्रोगेटिव में हो तो आपको पैसिव वॉइस भी इंट्रोगेटिव में कर देना है। इंट्रोगेटिव में करने के लिए हेल्पिंग वर्ब को बाहर निकाल दो, तो लेटर की, ए लेटर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या होगी, इज ही होगी, तो is a letter, object यहाँ चला गया, is R M पहले आ गया, ठीक है। फिर आएगा बीइंग वर्ब की थर्ड फॉर्म, राइट की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? Written. Is a letter being written by, और सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट मुकेश है तो मुकेश पीछे आ जाएगा। Is a letter being written by Mukesh. ये इंट्रोगेटिव का हो गया। मतलब अगर एक्टिव वॉइस सिंपल में चल रहा है तो आप सिंपल फॉर्मूले को फॉलो करो, एक्टिव वॉइस अगर इंट्रोगेटिव हो जाता है तो आप फॉर्मूले को भी इंट्रोगेटिव कर दो, हेल्पिंग वर्ब को बाहर निकाल दो। और एक्टिव वॉइस अगर नेगेटिव होता है तो आप हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा दो फॉर्मूले में। जैसे राहुल is not killing him, तो इसका पैसिव वॉइस हो जाएगा, क्योंकि ये नेगेटिव है, ठीक है, तो नेगेटिव है तो इसलिए हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाना है। तो हिम का नॉमिनेटिव केस क्या हो जाएगा? ही। मैंने आपको पहले ही बताया है कि पीछे से आगे आता है तो नॉमिनेटिव केस में रहेगा, आगे से पीछे जाता है सब्जेक्ट तो ऑब्जेक्टिव केस में रहेगा। तो हिम का नॉमिनेटिव केस ही होता है। He is not being killed by Rahul, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और डबल इंट्रोगेटिव हो तो डब्ल्यू एच वर्ड के बाद हेल्पिंग वर्ब लगा देना, पीछे वाले में मैंने समझाया हुआ है आपको। एक चीज़ आप नई चीज़ ध्यान दो कि पैसिव वॉइस जो होता है वो हमेशा ट्रांजिटिव वर्ब का बनता है, इनट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव वॉइस कभी नहीं बनेगा। जो भी वर्ब ट्रांजिटिव होगी उनका पैसिव वॉइस बनेगा। जैसे ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब है सकर्मक क्रिया, उसमें ऑब्जेक्ट होना जरूरी है। जैसे मैं लिखता हूँ आई ओपन दी डोर, मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, तो ओपन या ट्रांजिटिव वर्ब है क्योंकि इससे दरवाजे की ज़रूरत है। मैं अगर खाली लिख दूँ I open तो क्या वाक्य पूरा हो जाएगा? मैं खोलता हूँ, क्या खोलता हूँ? दरवाज़ा तो लिखना पड़ेगा ना। तो कुल मिला के ये है कि जिस वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट जुड़ा हुआ होगा उसी का पैसिव वॉइस बनेगा। अगर किसी वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट नहीं जुड़ा हुआ है तो वो इंट्रांजिटिव वर्ब है और इंट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव वॉइस नहीं बनता है। जैसे एक इंट्रांजिटिव वर्ब का उदाहरण देता हूँ, अकर्मक क्रिया, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव वर्ब में है, जैसे आई गो, मैं जाता हूँ। अब इस गो को ऑब्जेक्ट की जरूरत ही नहीं है। आई स्लीप, मैं सोता हूँ, इस स्लीप को भी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। तो जिन वर्ब को ऑब्जेक्ट की जरूरत ही नहीं है उनका पैसिव वॉइस आप नहीं बना सकते हो, ये ध्यान रख लेना। जिन वर्ब को ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है उन्हीं का पैसिव वॉइस बनेगा, और जिन वर्ब को ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है वे वर्ब ट्रांजिटिव वर्ब कहलाती है, जिनको ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है वे इनट्रांजिटिव कहलाती है। ठीक है, तो ये आप थोड़ा याद रखना। आई लाफ, अब लाफ को भी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं, मैं हंसता हूँ, मैं जाता हूँ, मैं सोता हूँ, मैं रोता हूँ, तो इनमें ऑब्जेक्ट की जरूरत ही नहीं है। जिनको ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है वर्ब को, वो इनट्रांजिटिव वर्ब है, और इनट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव वॉइस नहीं बनता है, क्योंकि पैसिव वॉइस के लिए हमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट ही चाहिए। तो ऑब्जेक्ट मिलेगा तो ही उसका पैसिव वॉइस बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो ऑब्जेक्ट मिल गया, फिर सब्जेक्ट को हम पीछे डाल देंगे। ठीक है, thank you for watching this.